जय श्री राधाकृष्ण भगवान जी की जय। Shrimad Bhagwat mahapuran की। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से हम आप सभी भक्तों का हार्दिक अभिनंदन करते हैं। आज हम आपको सुनाने जा रहे हैं श्रीमद् भागवत महापुराण के दसवें स्कंध के बाईसवें अध्याय की परम पावन कथा। इस अध्याय का नाम है चीरहरण लीला। बोल श्री राधा कृष्ण भगवान की जय। बोल श्रीमद् भागवत महापुराण की जय। श्री शुकदेव जी महाराज आगे की कथा का वर्णन करते हुए कहने लगे हैं कि हे राजा परीक्षित, अब हेमंत ऋतु आई है। उसके पहले ही महीने में अर्थात मार्गशीर्ष मास में नंद बाबा के ब्रज की कुमारियां कात्यायनी देवी की पूजा और व्रत करने लगी हैं। वे केवल हविष्यान्न ही खाती थी। हे राजन, वे कुमारी कन्याएं पूर्व दिशा का क्षितिज तल लाल लाल होते ही यमुना जल में स्नान कर लेती और तट पर ही देवी की बालुकामयी मूर्ति बनाकर सुगंधित चंदन, फूलों के हार, भांति भांति के नैवेद्य, धूप, दीप, छोटी बड़ी भेंट की सामग्री, पल्लव, फल और चावल आदि से उनकी पूजा किया करती थी। साथ ही वो कात्यायनी माँ से ये प्रार्थना किया करती थी कि हे माँ, हे स्वामिनी, आप नंद नंदन श्री कृष्ण को हमारा पति बना दीजिए। हे देवी माँ, हम आपके चरणों में नमस्कार करती हैं। कात्यायनी माँ के मंत्र का जाप करती हुई वे कुमारियां देवी की आराधना करने लगी हैं। इस प्रकार उन कुमारियों ने, जिनका मन श्री कृष्ण पर न्योछावर हो चुका था, इस संकल्प के साथ एक महीने तक भद्रकाली की भली भांति पूजा की कि नंद नंदन श्री श्याम सुंदर ही हमारे पति हों। वे प्रतिदिन उषा काल में ही नाम ले लेकर एक दूसरी सखी को पुकार लेती और परस्पर हाथ में हाथ डालकर ऊंचे स्वर से भगवान श्री कृष्ण जी की लीला तथा नामों का गान करती हुई यमुना जी के जल में स्नान करने के लिए चली जाती हैं। एक दिन सब कुमारियों ने प्रतिदिन की भांति यमुना जी के तट पर जाकर अपने अपने वस्त्र उतार दिए और भगवान श्री कृष्ण के गुणों का गान करती हुई बड़े आनंद से जल क्रीड़ा करने लगी हैं। हे राजा परीक्षित, भगवान श्री कृष्ण सनक आदि योगियों और शंकर आदि योगेश्वर के भी परम ईश्वर हैं। उनसे गोपियों की अभिलाषा छिपी नहीं रही है। वे उनका अभिप्राय जानकर अपने सखा ग्वाल बालों के साथ उन कुमारियों की साधना सफल करने के लिए आज यमुना तट पर आए हैं।
ठाकुर जी सबके मन के भाव को जानने वाले हैं। हर मनुष्य के मन के भाव को वो जानते हैं। मनुष्य तो क्या तैतीस करोड़ देवी देवताओं के मन के भाव को वो जानते हैं कि किसके मन में क्या भाव है। लेकिन आज सब गोपियों पर कृपा करनी है, इसलिए ठाकुर जी यमुना तट पर आए हैं। उन्होंने अकेले ही उन गोपियों के सारे वस्त्र उठा लिए और बड़ी फुर्ती से वे एक कदम्ब के वृक्ष पर चढ़ गए। साथ ही ग्वाल बाल ठठा ठठा कर हंसने लगे हैं और स्वयं श्री कृष्ण भी हंसते हुए गोपियों से हंसी की बात कहने लगे कि अरे कुमारियों, तुम यहाँ आकर इच्छा हो तो अपने अपने वस्त्र ले जाओ। मैं तुम लोगों से सच सच कहता हूँ, हंसी बिल्कुल नहीं करता। तुम लोग व्रत करते करते बहुत ही दुबली हो गई हो। ये मेरे सखा ग्वाल बाल जानते हैं कि मैंने कभी कोई झूठी बात कही ही नहीं है। हे सुंदरियों, तुम्हारी इच्छा हो तो अलग अलग आकर अपने अपने वस्त्र ले लो या सब एक साथ ही आ जाओ, मुझे इसमें कोई आपत्ति नहीं है। भगवान की इस हंसी मस्करी को देखकर गोपियों का हृदय प्रेम से सराबोर हुआ है। वे तनिक सकुचाकर एक दूसरे की ओर देखने और मुस्कुराने लगी हैं, जल से बाहर नहीं निकली। जब भगवान ने हंसी हंसी में ये बात कही तब उनके विनोद से कुमारियों का चित्त और भी उनकी ओर खिंच गया है। वे ठंडे पानी में कंठ तक डूबी हुई हैं और उनका शरीर थर थर कांप रहा है। आज सब गोपियां श्री कृष्ण जी से कहने लगी हैं कि हे प्यारे श्री कृष्ण, तुम ऐसी अनीति मत करो। हम जानती हैं कि तुम नंद बाबा के लाडले लाल हो, हमारे प्यारे हो। सारे ब्रजवासी तुम्हारी सराहना करते हैं। देखो हम जाड़े के मारे ठिठुर रही हैं, तुम हमें हमारे वस्त्र दे दो। हे प्यारे श्याम सुंदर, हम तुम्हारी दासी हैं, तुम जो कुछ कहोगे उसे हम करने को तैयार हैं। तुम तो धर्म का मर्म भली भांति जानते हो, हमें कष्ट मत दो, हमारे वस्त्र हमें दे दो, नहीं तो हम जाकर नंद बाबा से कह देंगी, फिर मत कहना कि आपने पहले बताया नहीं। आज सब गोपियों के इन वचनों को सुनकर भगवान श्री कृष्ण जी ने कहा है, कुमारियों, तुम्हारी मुस्कान पवित्रता और प्रेम से भरी है। देखो, जब तुम अपने को मेरी दासी स्वीकार करती हो और मेरी आज्ञा का पालन करना चाहती हो तो यहाँ आकर अपने अपने वस्त्र ले लो। हे राजा परीक्षित, वे कुमारियां ठंड से ठिठुर रही थी, कांप रही थी। भगवान की ऐसी बात सुनकर वे अपने दोनों हाथों से गुप्त अंगों को छिपाकर श्री यमुना जी से बाहर आई हैं। उस समय ठंड उन्हें बहुत ही सता रही थी। उनके इस शुद्ध भाव से भगवान बहुत ही प्रसन्न हुए हैं। उनको अपने पास आई देखकर उन्होंने गोपियों के वस्त्र अपने कंधे पर रख लिए और बड़ी प्रसन्नता से मुस्कुराते हुए कहने लगे हैं, अरे गोपियों, तुमने जो व्रत लिया था उसे अच्छी तरह निभाया है, इसमें कोई संदेह नहीं है, परंतु इस अवस्था में वस्त्रहीन होकर तुमने जल में स्नान किया है, इससे तो जल के अधिष्ठात्र देवता वरुण जी का तथा यमुना जी का अपराध हुआ है। अतः अब इस दोष की शांति के लिए तुम अपने हाथ जोड़कर सिर से लगाओ और उन्हें झुककर प्रणाम करो, तदनंतर अपने अपने वस्त्र ले जाओ। आज भगवान श्री कृष्ण जी के इन वचनों को सुनकर उन सब गोपियों ने ऐसा ही समझा है कि वास्तव में वस्त्रहीन होकर स्नान करने से हमारे व्रत में त्रुटि आ गई, अतः उसकी निर्विघ्न पूर्ति के लिए उन्होंने समस्त कर्मों के साक्षी श्री कृष्ण को नमस्कार किया है, क्योंकि उन्हें नमस्कार करने से ही सारी त्रुटियों और अपराधों का मार्जन हो जाता है। जब यशोदा नंदन भगवान श्री कृष्ण जी ने ये देखा है कि सब की सब कुमारियां मेरी आज्ञा के अनुसार प्रणाम कर रही हैं, तब वे बहुत ही प्रसन्न हुए हैं। उनके हृदय में करुणा उमड़ आई है और उन्होंने वापिस सब गोपियों के वस्त्र दे दिए हैं। हे प्रिय परीक्षित, श्री कृष्ण ने कुमारियों से छल भरी बातें की, उनका लज्जा संकोच छुड़ाया, हंसी की और उन्हें कठपुतलियों के समान नचाया, यहाँ तक कि उनके वस्त्र तक हर लिए, फिर भी वे उनसे रुष्ट नहीं हुई। उनकी इन चेष्टाओं को दोष नहीं माना, बल्कि अपने प्रियतम के संग से वे और भी प्रसन्न हुई हैं। हे राजा परीक्षित, गोपियों ने अपने अपने वस्त्र पहन लिए, परंतु श्री कृष्ण ने उनके चित्त को इस प्रकार अपने वश में कर रखा था कि वे वहां से एक पग भी आगे नहीं चल सकी हैं। अपने प्रियतम के समागम के लिए सजकर वे उन्हीं की ओर लजीली चितवन से निहारती रही हैं। आज श्री श्याम सुंदर भगवान जी ने देखा है कि उन कुमारियों ने उनके चरण कमलों के स्पर्श की कामना से ही व्रत धारण किया है और उनके जीवन का यही एकमात्र संकल्प है। तब गोपियों के प्रेम के अधीन होकर ऊखल तक से बंध जाने वाले भगवान ने उनसे कहा है, मेरी परम प्रेयसी कुमारियों, मैं तुम्हारा यह संकल्प जानता हूँ कि तुम मेरी पूजा करना चाहती हो। मैं तुम्हारी इस अभिलाषा का अनुमोदन करता हूँ। तुम्हारा यह संकल्प सत्य होगा, तुम मेरी पूजा कर सकोगी। जिन्होंने अपना मन और प्राण मुझे समर्पित कर रखा है, उनकी कामनाएं उन्हें सांसारिक भोगों की ओर ले जाने में समर्थ नहीं होती। ठीक वैसे ही जैसे भुने हुए या उबाले हुए बीज फिर अंकुर के रूप में उगने के योग्य नहीं रह जाते। इसलिए हे कुमारियों, अब तुम अपने अपने घर को लौट जाओ, तुम्हारी साधना सिद्ध हो गई है। तुम आने वाली शरद ऋतु की रात्रियों में मेरे साथ विहार करोगी। सतियों, इसी उद्देश्य से तो तुम लोगों ने यह व्रत और कात्यायनी देवी की पूजा की थी। तो चीरहरण की इस कथा को हो सकता है आपने अलग तरीके से सुना हो, लेकिन हमने आपको वही ठीक कथा सुनाई है जो Shrimad Bhagwat mahapuran में दी हुई है। एक एक शब्द वैसे ही आपको सुनाया गया है। अब कुछ अधर्मी लोग या जिनको धर्म का ज्ञान नहीं है, वो चीरहरण की इस कथा को लेकर, इस प्रसंग को लेकर कई तरह की बातें करते हैं कि भगवान श्री कृष्ण जी ने ये गलत कार्य किया था। वो भगवान श्री कृष्ण जी के ऊपर दोष लगाते हैं कि भगवान होते हुए भी श्री कृष्ण ने गोपियों के साथ ऐसा छल भरा कार्य किया है। लेकिन वो ये नहीं जानते हैं कि श्री कृष्ण परम पुरुषोत्तम हैं, सबके स्वामी हैं, त्रिलोकी के स्वामी हैं, सारी सृष्टि के रचयिता हैं। भगवान श्री कृष्ण जी से बढ़कर और कोई नहीं हो सकता है। भगवान तो सबके मन की बात को जानने वाले हैं। गोपियों के मन में एक ही अभिलाषा थी कि वो भगवान श्री कृष्ण जी से आनंद प्राप्त करें, लेकिन वो आनंद संसारिक आनंद नहीं है। वो आनंद केवल आत्मा का आनंद है। वो आनंद केवल भगवान से प्रेम का आनंद है। वो भगवान से प्रेम करती हैं और जहाँ पर सच्चा प्रेम है वहां पर काम भावना हो ही नहीं सकती। और भगवान श्री कृष्ण जिनका नाम ले लेकर मनुष्य अपने जीवन को सफल बना लेता है, भगवान श्री कृष्ण जी का नाम लेकर हम सब मनुष्यों के सभी दोष मिट जाते हैं। अगर कोई भक्त श्रद्धा भावना से भगवान के नाम का जाप करता है तो उस भक्त के काम, क्रोध और लोभ का नाश हो जाता है। हम सबके काम, क्रोध और लोभ का नाश भगवान श्री कृष्ण जी के नाम के जाप से हो जाता है। तो जिन भगवान के नाम के जाप करने मात्र से हमारे संसारिक काम, क्रोध, लोभ का नाश हो जाता है, उन भगवान श्री कृष्ण में काम भावना हो ही नहीं सकती। जिनका नाम मात्र इतना कल्याण करने वाला है, उनकी लीलाएं हर किसी के समझ में आने वाली नहीं है। भगवान की लीलाएं केवल उन्हीं भक्तों की समझ में आती हैं, केवल उन्हीं को वो समझ पाते हैं जो भगवान के ऊपर पूरी श्रद्धा भावना रखते हैं। कुछ भक्त ये समझते हैं कि हमने ज्ञान प्राप्त कर लिया, कुछ इधर से कुछ उधर से ज्ञान प्राप्त कर लिया, और वह भगवान के ऊपर आक्षेप करने लगते हैं, संत महात्माओं के ऊपर आक्षेप करने लगते हैं। लेकिन वो ये नहीं जानते कि जो भगवान का हो जाता है वही भगवान को हृदय की भावना से समझ सकता है। भगवान अपना वास्तविक स्वरूप उसी भक्त के हृदय में प्रकट करते हैं जो भगवान के चरणों की शरण में होता है, जो भगवान की कथा को मन की भावना से सुनता है और भावना के अनुसार भगवान श्री कृष्ण जी के चरणों का हर समय ध्यान करता है। कई बार जीवन में ऐसा होता है कि मनुष्य इधर उधर से ज्ञान इकट्ठा कर लेता है, कुछ पढ़ लेता है, कुछ सुन लेता है, लेकिन जो ये मिक्स ज्ञान है, जो इधर उधर से सुना हुआ ज्ञान है, वो भगवान की कथा के बराबर कभी नहीं हो सकता। Shrimad Bhagwat mahapuran की इस कथा में जो भगवान की ये चीरहरण की लीला है, इस लीला के रहस्य को वही समझ सकता है जिसने अपने मन को ठाकुर जी के चरणों में लगाया है, जो श्रद्धा भावना से भगवान श्री राधा कृष्ण जी की भक्ति करता है। सब गोपियां भगवान से इतना प्रेम करती हैं कि उन्हें घर के कार्य करते हुए भी भगवान की याद आती है। भगवान के प्रति उनका इतना प्रेम है कि वो उन्होंने कात्यायनी देवी का ये व्रत लिया है, भगवान की प्राप्ति के लिए इतना कठोर व्रत लिया है। सर्दी की ऋतु में यमुना जी में स्नान कर रही हैं, लेकिन भगवान ने ये देखा था कि ये मेरी भक्त हैं और सारे त्रिलोकी में इनसे बढ़कर कोई और भक्त नहीं हो सकता, जिन्होंने अपने जीवन का हर क्षण मेरी याद में न्योछावर कर दिया है, उनसे बढ़कर भला और कोई कैसे होगा। वास्तव में भगवान अपने भक्तों के जीवन में कोई कमी देख ही नहीं सकते। सब गोपियां भगवान की प्राप्ति के लिए यमुना जी में नग्न होकर स्नान करती थी, इसलिए भगवान ने सब गोपियों को शिक्षा देने के लिए ये परम सुंदर लीला की थी। सब गोपियों ने भगवान की बात को स्वीकार किया भी था और उसके बाद सब गोपियों ने कभी भी यमुना जी में नग्न होकर स्नान नहीं किया है। यही तो प्रेम भाव है कि भगवान ने जो कुछ कह दिया उस बात को वैसे का वैसा मान लेना। जो भक्त सच्ची प्रेम भावना से भगवान की भक्ति करते हैं उनके हृदय में भगवान अपने आप वो ज्ञान प्रकट कर देते हैं कि जिससे भगवान की हर लीला का अभिप्राय उनको मालूम हो जाता है। इसलिए बारंबार यहाँ पर कहा जाता है कि भगवान की कथा सुनते हुए पूरी श्रद्धा भावना रखनी चाहिए। मन में कोई अहंकार या मैं ज्ञानी हूँ या मेरे को बहुत कुछ आता है, ये बात नहीं रखनी चाहिए। भगवान की कथा सुनते हुए एक ही लक्ष्य हो कि कथा का एक एक शब्द हमने ध्यान से सुनना है, एक एक शब्द हमारी आत्मा को छू जाना चाहिए। तो यहीं पर Shrimad Bhagwat mahapuran के दसवें स्कंध के बाईसवें अध्याय की कथा का विश्राम होता है। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से आज की इस कथा को आपने सुना, आप सबका हार्दिक धन्यवाद। कोई प्रश्न आपके मन में हो तो आप पूछ सकते हैं। वैसे चीरहरण की इस लीला के ऊपर हम आपको बाद में विस्तार से कथा अलग से सुनाएंगे। यहाँ पर आपको वही कथा सुनाई गई है जो Shrimad Bhagwat mahapuran में बताई गई है। ठीक एक एक शब्द हमने आपको वैसा ही सुनाया है, लेकिन इस कथा को पूरे विस्तार से हम बाद में आपको जल्दी ही सुनाने की कोशिश करेंगे। तो आज की इस कथा को सुनने के लिए आप सबका हार्दिक धन्यवाद। भगवान श्री राधा कृष्ण जी की Shrimad Bhagwat mahapuran की अनंत कृपा सदा आप सब पर, आपके परिवार पर बनी रहे, इसी मंगल कामना के साथ जय श्री राधा रानी सरकार की जय, श्री कृष्ण भगवान की जय, Shrimad Bhagwat mahapuran की जय, श्री शुकदेव जी महाराज की जय। जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।